कि यह के लिए कहना बहुत मुश्किल हर्षिदा और आइपियो के समय भी हमने आइपियो नोट इस कंपनी के ऊपर इसलिए निकाली नहीं थी क्योंकि मुल्यांगन को लेकर के हमें थोड़ी बहुत चिता है थी और बाकी जो नाम आपने जिकर किये तो कल मैं आपसे जुड़ तो बुनियादी इतर के आधार पर यहां से नीचे के तरफ के दाएरे काफी कम लगते हैं और मध्यमवदी में लग रहा है कि करीबं 120-1205 के तरफ जा सकता है पर अगर आपके पास समय की पामद्दी नहीं है तो यह शायद फिर से जो सरोचम स्तर था उसके पास जा सकता है कोमेंटम ट्रेड रहेगा यह स्टॉक लेकिन गियर शिफ्ट करने की बारी आ रही है नाच्रल गैस के दामों में अजाफा का एलान हो चुका है सरकार ने दरसल कह दिया है कि एक केप्रिल से नाच्रल गैस के दाम बढ़ेंगे इसमें इन फाक्ट बस इस अनॉंसमेंट का ह की इंतजार था जिस तरह से ग्लोबल प्राइसस में इजाफा देखने को मिला है वो डेट वैसे भी करीब आ रही थी कि नाच्रल गैस के दामों में इजाफा होगा और सरकार ने कह दिया है कि गैस कीमतों में बढ़ोतरी होगी ओ इन जी सी ओयल इंजिया जैसे ट्रेड पर जो इनपुट कॉस्ट के तौर पर गैस को इस्तमाल करते हैं खासतोर से वो सेरमेक प्लेज उनके लिए ये एक नेगिटिव रहेगा नीरज बाचपाई सेक्टर को क्लोजली ट्रैक करते हैं हमाँ ऐसा जुडने वाले हैं कुछी शणों में दरसल इस पर और डीटेल में ब से जुड़ी हुई कंपनिया हैं उनको बहुत बड़ा फाइदा होगा इसके साथ साथ मेरे क्याल से कुछ दिनों पहले ही आपी के चैनल पर अगर मैं गलत नहीं हूं तो शायद आईजील का मैनेजमेंट जुड़ा हुआ था और उन्होंने इस पर्ष्ट रूप से यह का सरकार कंपनिया हैं महानगर गैस लिमिटेड एंजील आईजील गुजरा स्टेट पेट्रोनेट जीएस पील गुजराद गैस और पेट्रोनेट अलेंजी और यह मात्रा एक शुरुवात है अर्श्वदा मेरे घ्याल से सरकार जिस तरीके से नीती बना रही है वित्री करण के लिए क्योंकि यहां पर अगर आप शहर के बाहर जले जाते हैं तो अल्टरनेटिव क्लीन और ग्रीन फ्यूर मुलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है नामों के बरावर है तो इनके लिए तो पास्थ्रू अगर करेंगे तब फायदा होगा ना क्योंकि यह तो आई लिली के रूप में अगर मैं आपको बोलू अक्षदा तो पिछले साथ दिनों में छे बारी हमने पेट्रल और डीजल के दाम बढ़ते हुए दिखे हैं उसी लिहास से मेरे ख्याल से जो वित्रीकरण या फिर जो गयास उत्पादन करने वाली कंपनिया है उनको यह जो पास्वा हुए जो